बच्चों, मेरे पास एक वर्गाकार कागज़ है। आज हम कागज़ को मोड़ के ओरिगामी की कला से एक खिलौना बनाएँगे। चलो बनाते हैं। सबसे पहले कागज़ के सामने वाले कोनों को हमें जोड़ना है, कुछ इस तरह से। इनको जोड़ के अच्छे से तय कर लीजिए। अपनी उंगली उसके ऊपर से घुमाइए। इस तरह से कागज़ क्रीज हो जाएगा, तय हो जाएगा। अब ये दूसरे दो सामने के कोनों को भी हम जोड़ेंगे, कुछ इस तरह से। जहाँ से मोड़ रहे हैं अपनी उंगली उस पर से अच्छी तरह से घुमाइए। पहाड़ सा लग रहा है, इसे कहते हैं पहाड़ी मोड़ ओरिगामी की भाषा में। इसे इस तरह से रखेंगे और अब सामने सामने की भुजाओं को हम जोड़ेंगे। चलो जोड़ते हैं। कुछ इस तरह से। जहाँ से मोड़ रहे हो अपनी उंगली वहाँ ज़रूर घुमाना। अब ये दो सामने वाली भुजाओं को जोड़ेंगे और कागज़ को मोड़ेंगे कुछ इस तरह से। पहले जो पहाड़ था अब कुछ घाटी की तरह दिख रहा है, इसे कहते हैं घाटी मोड़। अब जब ये ऐसे बन गया है कागज़ तो वो अपने आप से मुड़ जाएगा और कुछ इस तरह का आकार हमें दिखाई देगा, कुछ इस तरह। ओरिगामी की भाषा में इसे पंछी मोड़ अथवा बर्ड फोल्ड भी कहते हैं। मतलब कोई भी पक्षियों का आकार बनाने के लिए आपको ये रचना करनी पड़ती है। लेकिन आज हम पक्षी नहीं बनाएँगे, कुछ अलग बनाते हैं, जैसे कि बंदर, जो आप सबको अच्छा लगता है। चलो हम इससे बंदर बनाएँगे। हमारे पास ये जो पक्षी आकार है, उसको एक बाजू से हम कुछ इस तरह से मोड़ेंगे। अब इसे पलटाइए और ये जो दूसरी परत है उसे भी नीचे की तरफ मोड़ दीजिए। अब हम इसे उठाएंगे तो कुछ इस प्रकार आकृति अथवा रचना आपको दिखाई देगी, कुछ इस प्रकार। इससे हम बंदर बनाने जा रहे हैं, तो बनाए बंदर। चलिए, ये जो खुले सिरे हैं उन्हें हम नीचे की तरफ रखें और ऊपर एक से डेढ़ इंच जितना कागज़ नीचे की तरफ मोड़ देंगे। आप इसे मोड़ दीजिए और अच्छी तरह से तय कर लीजिए। ये कागज़ थोड़ा सा भारी होने के कारण हाथ से नहीं कटेगा। हल्का कागज़ हो तो उसे आप हाथ से काट सकते हो। मैं यहाँ पे कैंची का उपयोग करूँगी, कुछ इस तरह से। मैंने ऊपर के त्रिकोणाकार सिरे को कागज़ से अलग कर दिया और बस हमारा बंदर बन गया। क्यों, आप नहीं मानते? क्या करूं कि आप मान जाएं? चलो कुछ करते हैं। ये बन गई बंदर की आंखें, ये बन गया बंदर का सिर, ये कान और ये हुप हुप करके बोलने वाला मुंह। ये बन गया बंदर। अभी भी मज़ा नहीं आया? जानती हूँ, जब तक ये बंदर कुछ हरकत करके नहीं दिखाएगा आप नहीं मानने वाले। तो चलो इस बंदर को हम एक पेड़ पर चढ़ाते हैं, वहाँ से कूद के वो दिखाएगा आपको। तो अब इस बंदर को चढ़ने के लिए हम एक पेड़ बनाएंगे, कुछ इस तरह।
ये बंदर इस पेड़ के ऊपर चढ़ेगा भी और वहाँ से कूदेगा भी। चलो देखते हैं ये कैसे होता है। इसको हमने एक सिरे में फंसाया और दूसरे सिरे में फंसाया। जब तक हम ये दोनों सिरों को एक दूसरे के साथ घर्षण कर रहे हैं, तब तक बंदर ऊपर चढ़ चढ़ रहा है। जैसे हमने दोनों सिरों को अलग कर दिया, वो बिल्कुल फिसल के नीचे गिर गया। ये कैसे हुआ? हमने इसे इसके अंदर फंसाया और दोनों सिरों को घर्षण करने के बजाय दूर खींचा तो अपने आप ही बंदर फिसल के नीचे गिर गया। आपने घर्षण क्रिया के बारे में ज़रूर सुना होगा। जब दो सिरे एक दूसरे के साथ घर्षण करते हैं, तब वहाँ एक तरह की ऊर्जा तैयार होती है और वो ही ऊर्जा इस बंदर को ऊपर की तरफ, पेड़ पर ऊपर की तरफ ढकेल रही है। जब हम ज़मीन पर चलते हैं तब कुछ ऐसा ही होता है। हमारा पैर ज़मीन को धक्का लगाता है और ज़मीन हमें आगे की तरफ धक्का लगाती है और हम चल पाते हैं। जिस तरह से ये हमारा खुशहाल बंदर घर्षण की क्रिया से खुशी-खुशी ऊपर की तरफ चढ़ने लगा और कूदा भी।